नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, अगर दोस्तों आपके पास भी है Samsung Galaxy J7 mobile और दोस्तों उसमें स्टोरेज बार बार भर जाती है इस प्रकार से दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, तो यही प्रॉब्लम आज की इस वीडियो में सॉल्व करने वाला हूं। दोस्तों अगर आपके मोबाइल में कुछ पड़ा भी नहीं है और दोस्तों स्टोरेज फुल बता रहा है तो इसी का सोल्यूशन आज की इस वीडियो में होगा। तो चलते हैं दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो दोस्तों ये रहा हमारे पास Samsung Galaxy J7 mobile. तो प्लीज़ आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, तभी आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों अब आप लोगों को फाइल मैनेजर ओपन कर लेना है। फाइल मैनेजर ओपन होने के बाद दोस्तों नीचे की तरफ दोस्तों देखिए स्टोरेज यूज का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर चेकिंग चलेगी और छोटी सी चक्री बीच में नचेगी। देखिए पूरी रेड है, मतलब पूरी स्टोरेज दोस्तों फुल है एकदम। तो इसको मैं अभी खाली करके दिखाऊंगा, उसके बाद इस तरह का इंटरफेस होगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए डिलीट का ऑप्शन दिख रहा है, तो दोस्तों इस डिलीट के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये वायरस सारे डिलीट हो जाएंगे। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर अट्ठासी प्रतिशत रह गई है, रेड वाला ख़त्म हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर 1.7 जीबी फ्री दिखा रहा है। तो दोस्तों यानी 1.7 जीबी यहाँ पर खाली हो चुका है स्टोरेज। अब तो दोस्तों ये पहला तरीका रहा। अब दोस्तों मैं दूसरा तरीका बता देता हूँ। सेटिंग आप लोगों को ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन होने के बाद दोस्तों आप लोगों को स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए आप लोगों को स्टोरेज का ऑप्शन दिख रहा होगा, ये वाला। तो दोस्तों स्टोरेज के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए, तो दोस्तों यहाँ पर कैश डाटा का ऑप्शन देखने को मिलेगा दोस्तों, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर। तो दोस्तों इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैं यहाँ से क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए डिलीट का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों इस डिलीट के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से स्टोरेज काफ़ी खाली हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों अब तीसरी सेटिंग में जो आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, ये दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है। इससे दोस्तों आपके मोबाइल के सारे वायरस चले जाएंगे और मेमोरी आप लोगों की काफ़ी खाली हो जाएगी। तो फिर से आप लोगों को फाइल मैनेजर ओपन कर लेना है। तो दोस्तों मैं फाइल मैनेजर यहाँ से दोस्तों ओपन कर लेता हूँ। फाइल मैनेजर ओपन होने के बाद दोस्तों अगर आपके मोबाइल में एस डी कार्ड पड़ा हुआ है तो उसको सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो दोस्तों डिवाइस स्टोरेज को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों जिस फोल्डर में आप लोगों के मेन मेन फोल्डर पड़े हुए हैं, फ़ोटो या वीडियो, उनको छोड़ के दोस्तों सभी फोल्डर को आप लोगों को डिलीट कर देना है। फ़ोटो वीडियो मतलब जो भी आप लोगों के प्राइवेट चीज़ें हैं उसको छोड़ के डिलीट के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है टिक लगा के। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए दोस्तों नौ हज़ार तीन सौ उनतालीस वायरस दोस्तों इस मोबाइल में भरे हुए थे, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं। तो दोस्तों इसमें डिलीट होने में काफ़ी समय लगेगा। तो दोस्तों मैं वीडियो को आगे बढ़ा देता हूं, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो दोस्तों ये प्रोसेस आप कर लीजिए, इससे दोस्तों आपकी मेमोरी काफ़ी खाली हो जाएगी, ये मैं सौ प्रतिशत गारंटी के साथ बोल रहा हूँ।